नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज के इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं Land Rover Defender के बारे में। जी हाँ, Land Rover Defender जो है वो फाइनली हमें इंडिया में अब मिल रही है ऑलमोस्ट एक साल बाद में। फॉर्चुनेटली दोनों वेरिएंट मिल रहे हैं, 90 और 110। ये जो है 110 वेरिएंट है, इसके बारे में अभी हम ज़्यादा बात करेंगे। प्राइसेस जो है वो लगभग स्टार्ट होगी 90 की अराउंड 74 लाख, थोड़ी सी कम उससे। और ये जो 110 जो वेरिएंट है, जो कि बेसिकली 5 डोर वेरिएंट है, उसकी कीमत जो है लगभग लगभग 80 लाख से शुरू होगी। काफ़ी सारे वेरिएंट्स मिलेंगे हमें। आ, ये जो वेरिएंट दिख रहा है ये फर्स्ट एडिशन वेरिएंट है जो थोड़ा सा लिमिटेड है। बेसिकली ऐसी जो सेकंड टॉप वेरिएंट है उसके ऊपर कुछ कुछ चीज़ें ऐड करके इसको बनाया गया है। बट क्योंकि इतने सारे कस्टमाइजेशन ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है और ये गाड़ी सी बी होने वाली है, तो हम सब की बात एक एक करके नहीं करेंगे। जहाँ जहाँ मुझे जो जो हाईलाइट करना है वो मैं आपको बता दूंगा। चलिए, 2016 में Land Rover ने Defender को डिसकंटिन्यू कर दिया था। हालांकि उसी वक्त ये प्रॉमिस किया गया कि जल्द ही एक 21वीं सदी के हिसाब से बनी नई Defender पेश की जाएगी और 2019 यानी कि पिछले साल हमने फ्रैंकफर्ट मोटर शो में नई Defender को देखा जो कि बहुत ही कमाल लग रही थी, बहुत ही प्रॉमिसिंग लग रही थी। उसके बाद में 2020 में आज Defender कई मार्केट्स में बिक रही है, अच्छी खासी रिस्पॉन्स जो है ऑडियंस उसको दे रही है। साथ ही भारत में अब Land Rover Defender जो है वो आप खरीद सकते हैं। डिलीवरीज हालांकि कुछ वक्त बाद में शुरू होगी, बट आपके पास में ऑप्शन है Land Rover Defender 90 या Defender 110 खरीदने का। एकमात्र petrol engine जो है उसी के साथ में आएगी। ये petrol engine एक इनलाइन 4 सिलेंडर इंजन है जो कि आपको 300 PS की पावर और 400 Nm, 400 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। ओके, तो एक्सटीरियर से शुरुआत करते हैं सबसे पहले चाबी से। और यहाँ पे टिपिकल Land Rover की जो की आती है वही हमें मिलती है Land Rover, जिसमें पीछे लिखा है और आगे की तरफ लॉक अनलॉक, और यहाँ पे आपको अगर असिस्टेंस चाहिए लाइट जला के रात में तो वो, और बूट अनलॉक करने के लिए, और पीछे फिर आपके बाद में अलार्म या हज़ार लैम्प से जुड़ा हुआ स्विच यहाँ पे है। तो ये चीज़ें मिलती हैं हमें। और आगे की तरफ जो है अब बेसिकली थोड़ी सी देर बाद हम इस वाइट वाली पे करते हैं, उसके बाद हम चलेंगे उस पर्टिकुलर एडिशन पे, फर्स्ट एडिशन पे, क्योंकि उसमें कुछ फीचर्स ज़्यादा है, बट इसमें क्या क्या अलग है उन सब चीज़ों की बात जो है कर लेते हैं और एक्सटीरियर की बात यहाँ से कर लेते हैं। तो फ्रंट में आपके पास में ये D R L with L E D lights दी गई है। मैट्रिक्स लाइट नहीं है, मैट्रिक्स लाइट्स उस वाले वेरिएंट में है। यहाँ पे जो है आपको ये particular L E D D R L के साथ में लाइट दी गई है। Defender लिखा हुआ है, बहुत ही प्रोमिनेंट लगता है। Land Rover यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे आपके पास में फॉग लैम्प है और आगे की तरफ ये 360 डिग्री कैमरा जो है उसके लिए फ्रंट कैमरा इधर आपको मिलता है। गाड़ी का अप्रोच एंगल जो है वो बहुत ही बेहतरीन है। जो भी नंबर्स होंगे गाड़ी के वो मैं लिखता जाऊंगा जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि काफ़ी सारी जगह काफ़ी सारे नंबर्स हैं और वो अलग अलग राइड हाइट्स वगैरह में चेंज भी होते रहते हैं, तो उन सब चीज़ों की बात करने में <laughs> वीडियो लंबा हो जाएगा, बट मैं आपको लिख के यहाँ पे बता दूंगा। फ्रंट में पार्किंग सेंसर्स है जो कि पार्क असिस्ट वगैरह में भी हेल्प करते हैं। यहाँ पे आपके पास में जो आप व्हील देख पा रहे हो इसकी साइज़ है ट्वेंटी इंचेस। अब आप यहाँ पे जो है अलग-अलग तरीके के व्हील्स जो है वो भी ऑप्ट कर सकते हैं। Twenty inches, eighteen inches, nineteen inches, steel wheel चाहिए तो वो भी ऑप्ट कर सकते हैं। अलग-अलग रेंज जो है वो एलॉय के डिज़ाइन में भी आपको मिलती है। Two two fifty five sixty R twenty ये टायर का साइज़ है। इलेक्ट्रॉनिक एयर सस्पेंशन इस वाले में स्टैंडर्ड है जो हंड्रेड एंड टेन यानी कि फाइव डोर वर्जन है। जो छोटी वाली है नाइन्टी उसमें आप ऑप्शनल जो है उसको ऑप्ट कर सकते हैं। ये साइड में ओ आर वी एम जिसमें अगेन 360 डिग्री कैमरा का साइड कैमरा यहाँ पे प्लेस्ड है। डोर हैंडल्स कुछ ऐसे दिए गए हैं जिसमें रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है आपको, तो जब भी आप लॉक अनलॉक करना चाहें तो वो कर सकते हैं। इंटीरियर में आपको ऑप्शंस मिलेंगे अलग अलग तरीके के कलर्स चूज़ करने के, जहाँ पे अभी ये कलर है, दूसरे वाले में ब्लैक कलर है और एक खाकी कलर टाइप जो है आप कलर चूज़ कर सकते हैं, जिसकी बात उस वाले वेरिएंट में जाके हम करेंगे। ये एक एसेसरी पैक है, आ, ये आप अलग अलग एसेसरी पैक आते हैं गाड़ी में, इसकी इन्फॉर्मेशन मैं अपने इंस्टाग्राम पे दे दूंगा तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। कुछ इस तरीके की रियर टेल लाइट्स हैं, बहुत ही सुंदर लगती हैं। तो गाड़ी की कई ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ही सोच समझ के उसमें दी गई है, प्लस वो उसके आ, मतलब जो कैपेबिलिटीज़ होती है उसको एक्चुअली रिफ्लेक्ट करती है, तो वो चीज़ें। चलिए अब चलते हैं उस वाली गाड़ी पे और उसी पे बाकी बची हुई बात करते हैं सारी की सारी। चेंजेस के नाम पे यहाँ पे थोड़ा सा ग्लॉजी है, उसमें मैट था। ये जो है मैट्रिक्स एलईडी लाइट्स है जो कि आ, मतलब थ्रो अडेप्टिव थ्रो डालती है हाई बीम वगैरह का, कहाँ पे कब थ्रो डाउन होना चाहिए कब अप होना चाहिए, वो सब चीज़ें हैं। अगेन यहाँ पे कोई भी चेंजेस ऐसा बड़ा नहीं है। कुछ एलॉय की साइज़ में डिफरेंस आप देख पा रहे होंगे, ये आप चूज़ कर सकते हैं कि इसमें कौन सा एलॉय आना चाहिए। हर एक गाड़ी में आप बेसिकली चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको वो नहीं दिया, एसेसरी नहीं लगी हुई है कुछ भी, तो थोड़ा सा प्लेन लग रहा होगा, बट ये पूरा लुक जो है बहुत ही बेहतरीन मुझे लगता है। और साइड में यहाँ पे डिफेंडर फर्स्ट एडिशन लिखा हुआ है। और फर्स्ट एडिशन कितने दिनों तक आएगा, क्या मिलेगा, इसकी कोई इन्फॉर्मेशन अभी पर्टिकुलरली मुझे नहीं है, बट ये थोड़ा सा लिमिटेड है। ये थोड़े टाइम बाद में फर्स्ट एडिशन को जो है हटा दिया जाएगा और टॉप वेरिएंट जो होगा वो एच एस सी ट्रिम होगा। ये डिप्लॉयबल यहाँ पे टो करने के लिए आपके पास में हुक है और यहाँ पे आप जो है जो भी आपका पीछे बेसिकली ट्रेलर है उसकी लाइट वगैरह, उसके कुछ कनेक्शन, इंडिकेटर वगैरह के कनेक्शन जो है यहाँ से दिए जा सकते हैं। रियर कैमरा है जो कि वॉशर के साथ मिलता है, तो जब भी ऑफ रोडिंग के वगैरह के वक्त अगर ये गीला भी हो जाए तो मतलब गंदा भी हो जाए तो ये यहाँ से क्लियर हो जाएगा और आपका 360 डिग्री सिस्टम काम करता रहेगा। ये आपके reverse parking sensors, spare tyre पीछे से हैंग कर रहा है। हालांकि अब इंडिया में मतलब स्पेयर टायर होना ज़रूरी नहीं है, बट स्टिल स्पेयर टायर जो है वो आपको मिलता है और वो लुक्स को एनहेंस ही करता है। अब सबसे पहले यहाँ से शुरुआत कर लेते हैं।
बूट से शुरुआत कर लेते हैं क्योंकि बूट में कुछ चीज़ें हैं जो उसमें नहीं है। बेसिकली वो वाली गाड़ी जो है वो फाइव सीटर है, ये वाली सेवन सीटर है। जी हाँ, इसमें दो और सीट्स है। ये बहुत ही नीटली यहाँ पे हिडन है। हालांकि ज़्यादा बैठ पाने लायक तो ये सीट्स नहीं है जिनकी बात अभी हम आगे कर लेंगे, बट यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि और अलग हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये प्रॉपर पावर आउटलेट यहाँ पे दिया गया है जो कि और किसी गाड़ी में नहीं आता। A C three hundred and thirty, two hundred and thirty volt one eighty watt का ये यहाँ पे पावर आउटलेट दिया गया है। हालांकि ये इंडियन जो <laughs> अपने प्लग्स होते हैं मोस्टली वो सपोर्ट नहीं करेगा directly, but I hope Land Rover जो है कोई अडेप्टर इसके साथ सप्लाई करेगी। कुछ यहाँ पे स्पेस है जो कि बेसिकली टूल्स वगैरह के लिए यहाँ पे है। अब ये थोड़ा सा वियर्ड तरीके से खुलता है, सीट्स जो है वो डिप्लॉयड है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ बटन्स है जो कि आपकी गाड़ी की हाइट कम ज़्यादा आपको करनी हो तो उसके लिए दिया गया है। और टो हुक जो है अगर आपको डिप्लॉय करना हो तो ना सिर्फ आप गाड़ी में आगे से टच स्क्रीन के बेस से कर सकते हैं जिसकी बात हम आगे करेंगे, बट आप यहाँ से भी इन बटन का इस्तेमाल करके टो हुक जो है डिप्लॉय कर सकते हो या हटा सकते हो। ये आपका 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है। गाड़ी में 12 वोल्ट के चार्जिंग सॉकेट की भरमार है, बहुत सारे 12 वोल्ट के चार्जिंग सॉकेट हैं। इस जगह से भी गाड़ी जो है बहुत ही खूबसूरत लगती है और हर जगह जो मटेरियल इस्तेमाल किया गया जहाँ पे कोई ना कोई चीज़ रखी जाएगी या आ, आप पाँव रखोगे या जैसी भी जगह है वो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का और वॉशेबल है कम्प्लीटली, तो वो एक अच्छी चीज़ के बारे में है। थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे भी है, कुछ अगर आपको रखना हो तो इसको पकड़ के आप। एक और अच्छी चीज़, ये पर्टिकुलर जो टेल गेट है ये मोटराइज्ड टेल गेट है, तो बेसिकली आप जैसे ये यहाँ आके रुक गया तो ऐसा नहीं है कि गाड़ी अगर ढलान वगैरह में खड़ी हो तो ये अपने आप ही आगे पीछे हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, आपको थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा। सो ये मैंने पुश किया, उसके बाद में ये बहुत ही स्मूथली आगे चला जाता है। और अगर ये कम्प्लीटली बंद नहीं हुआ है तो ये सॉफ्ट क्लोज फंक्शन के साथ में आता है, क्योंकि मोटर्स लगी हुई तो सॉफ्ट क्लोज फंक्शन डालना जो है वो कुछ बड़ी बात नहीं थी, तो वो यहाँ पे दिया गया। अटेंशन टू डिटेल काफ़ी बढ़िया दी गई है, बहुत ही सोच समझ के प्रोडक्ट में कई कई चीज़ें जो है वो डाली गई है, उनका ध्यान रखा गया है। ऊपर की तरफ ऑब्वियसली आपके पास में कैमरा है वहाँ पे शार्क फिन एंटीना में, जो कि क्लियर साइट वाले में हेल्प करता है। इसका एक और फ़ायदा भी जिसकी बात अंदर बैठ के हम करेंगे। पेट्रोल वर्जन में आती है तो एड ब्लू एड ब्लू का सीन यहाँ पे नहीं है। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ओवरऑल क्वालिटी और कैसा सेंस आ रहा है हर एक मटेरियल से। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये गाड़ी लग्जरी ऑफ रोडर डेफिनेटली है, बट स्टिल लग्जरी से ज़्यादा यहाँ पे ध्यान रखा गया है प्रॉपर रगडनेस का। हर एक मटेरियल, हर एक चीज़ जो चूज़ की गई है, जिस तरीके से वो ढाली गई है, वो उस हिसाब से डिज़ाइन की गई है कि भैया आप ज़बरदस्त जो ऑफ रोडिंग करने वाले शौकीन हो तो भी आपकी गाड़ी जो है आपको कॉम्प्लीमेंट कर पाए, और ऐसा नहीं हो कि किसी भी वक्त आपको ये लगे कि अरे नहीं ठीक है ऑफ रोडिंग कर पाती है गाड़ी, बट स्टिल ये ज़्यादा लग्जरी कार है या ऐसी चीज़ ऐसी चीज़ नहीं है। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ जो है थॉट प्रोसेस जो है वो इसके अलग अलग पार्ट में गया है, उनकी बात हम स्लोली स्लोली करते हैं। क्या क्या कमियाँ छोड़ दी गई है वो उनकी बात भी जो है साथ में करते जाएंगे। सबसे पहले इस तरह से शुरुआत करते हैं। यहाँ पे जो एक्सपोज्ड आपको ये दिख पा रहे हैं नट्स बोल्ट जो दिख पा रहे हैं, अलग कई कई जगह जो है एक्सपोज्ड डायरेक्ट मेटल पार्ट आपको दिखेंगे, तो वो भी इस तरीके से जो है उन पर फिनिशिंग की गई है कि वो बुरे ना लगे, बट स्टिल एक आ, मतलब काफ़ी बढ़िया रगेड फील जो है वो दे पा रहे हैं। तो नीचे की तरफ यहाँ पे आपको मेमोरी सीट्स दी जाती है, मेमोरी सीट के बटन दिए जाते हैं और उसके बाद अगर आप ये ओपन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे वार्निंग भी, अगर पीछे से कोई गाड़ी वाड़ी आ रही हो तो वो वार्निंग यहाँ पे मिलती है। ये आपके ओ आर वी एम से जुड़े हुए कंट्रोल है और ये सारे पावर विंडोज जो है उससे जुड़े हुए कंट्रोल है। सारी विंडोज जो है obviously one touch up down function में आती है और ये चाइल्ड लॉक यहाँ पे है। अब यहाँ पे छोटा सा ये ग्रैब करने के लिए दिया गया है और ये आपका दरवाज़ा लीवर जो है वो खोलने के लिए दिया गया है। लॉक और अनलॉक अगर आपको सारे दरवाजे करने हैं तो उसके बटन यहाँ पे मेरिडियन का साउंड सिस्टम है, ये अगेन आ, कुछ वेरिएंट्स में नहीं आता है, लोअर वेरिएंट्स में, बट आप चाहें तो आ, ले सकते हैं, मतलब ऑप्शनल उसमें आपको मिलेगा। यहाँ पे आपके पास में बहुत ही बड़ा बहुत ही बड़ा एक्चुअली स्पेस है जिसमें आप बॉटल्स या जो भी चीज़ रखना चाहें वो रख सकते हैं। काफ़ी बड़ा स्पेस ये एक्चुअली है। उसके बाद में एक और चीज़ मैं बताना आपको भूल गया, वो ये कि एक देखो छोटी सी चीज़ जिसका ध्यान रखा गया है, ये पर्टिकुलर चीज़ जो है वो यहाँ पे आके रुक जाती है, तो जब भी आपका दरवाज़ा वो बंद होगा तो आप जो है बूट नहीं खोल पाएंगे, बोनेट नहीं खोल पाएंगे। हालांकि एक चीज़ है, जस्ट इमेजिन कि अगर आप फंस गए हैं किसी जगह पे जहाँ पे आपका दरवाज़ा खुल नहीं रहा है और आपको बोनेट भी खोलना है, तो उस जगह पे ही शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम कर सकता है, बट ऐसा बहुत ही बहुत ही रेयर होगा, शायद ही किसी के साथ हो पाएगा। नीचे की तरफ ऐसा स्पेस है, परेशानी नहीं है कोई भी, काफ़ी बड़ा आपका वहाँ है, आपकी साइज़ ज़्यादा बड़ी है, बल्कि हो आप तो भी आपको इश्यू नहीं होगा। ये पर्टिकुलर ब्रेक पेडल है और उधर एक्सीलेटर पेडल है। यहाँ पे आपके पास में इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक है और नीचे ये आपकी एक लीवर और दिया गया जो कि आपकी ऑब्वियसली ब्राइटनेस जो है केबिन की वो आपको एडजस्ट करनी हो तो वो आप यहाँ से एडजस्ट कर पाते हैं। छोटा सा कभी स्पेस यहाँ पे है जिसमें अभी चाबी रखी हुई है, आप और कुछ रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं। उसके बाद में इस तरफ आपको लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिलता है जो कि पकड़ने वगैरह में बहुत ही बढ़िया है, कोई भी इशू से जुड़ा हुआ नहीं हो रहा है। ये टच बेस कंट्रोल है वैसे वैसे तो, बट एक बटन है प्रॉपरली, तो जहाँ पे भी आप टच करके आप मतलब अगर दबाएंगे तो वो पर्टिकुलर फंक्शन ऑन हो जाएगा, जिसमें क्या क्या फंक्शन है, यहाँ पे लिमिटर है, क्रूज कंट्रोल है और ये आपका स्टीयरिंग जो है उसमें हीटिंग फंक्शन जो है वो दिया गया है। इस तरफ आपको कंट्रोल करने के लिए मतलब बेसिकली एम I D या फिर आपकी इंफोटेनमेंट सिस्टम जो भी कंट्रोल करना हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। 12.3 इंचेस की एम I D है और ये 10 इंचेस का यहाँ पे टच स्क्रीन है। अब ये टच स्क्रीन नया है, आ, किसी Land Rover में मैंने पहले ऐसा नहीं देखा है, बट इसमें बहुत सारी बढ़िया चीज़ें मुझे मिली है, तो उनकी बात अभी हम करते हैं। फिलहाल इधर आ, ये हॉर्न पैड है जो कि आपको दबाने के लिए थोड़ी सी मशक्क़त करनी पड़ेगी। डिफेंडर की ब्रांडिंग है, बहुत ही सॉफ्ट फीलिंग इसको दी गई है, तो वो एक अच्छी चीज़ के बारे में। और ये पर्टिकुलर स्टीयरिंग व्हील जो है ये भी इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट हो पाता है, तो आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे, हम्म, तो अगर आप ये यहाँ देख पा रहे हैं तो इससे जो है आप इलेक्ट्रॉनिकली अप डाउन या आ, मतलब रीच और एक दोनों के लिए एडजस्ट कर पाते हैं। आप चाहें तो इसको एक नॉब को घुमा भी सकते हैं, जिससे बेसिकली होगा क्या कि कॉलम आपका ऑटोमेटिकली एडजस्ट करना है नहीं करना, वो फंक्शन आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो ऑटोमेटिक में क्या है, जब भी आप अंदर बाहर आएंगे तो उस वक्त आपकी ईज़ के लिए स्टीयरिंग जो है ऑटोमेटिकली अप डाउन हो जाएगा और जो भी चीज़ आप यहाँ पे एडजस्ट करते हैं उसकी डिस्प्ले जो है वो यहाँ पे हो जाती है कि किस सेटिंग पे वो गया है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। इस तरफ आपके कंट्रोल से सारे हेडलैम्प से जुड़े हुए और इंडिकेटर्स वगैरह से जुड़े हुए, और इस तरफ जो है सारे कंट्रोल्स है आपके पास में वाइपर वगैरह से जुड़े हुए। इसके बाद में यहाँ पे और कोई भी कंट्रोल जैसी चीज़ नहीं है। आ, इस तरफ बहुत सारे कंट्रोल्स अगेन आप देख पा रहे होंगे। एक तो ये चीज़ भी ऑप्शनल है, आप चाहो तो सेंटर कंसोल होगा, अदरवाइज ऐसे वॉक थ्रू वाला सिस्टम होगा। आप चाहो तो सेंटर कंसोल में यहाँ पे जैसे इसमें फ्रिज जो है वो आप देख पा रहे हैं इधर, तो ये हो सकता है आप चाहो तो बिना फ्रिज रेगुलर वाला जो कि उस वाली गाड़ी में लगा हुआ है, और एल्स आप चाहो यहाँ पे एक सीट भी हो सकती है। जी हाँ, ये सिक्स सीटर टाइप में भी आपको मिल सकती है, और वो सीट जो है जब फोल्ड होगी तो यहाँ बॉटल होल्डर वगैरह होंगे, और एल्स वो यहाँ पे ऐसे आ, मतलब एक जना उस पर भी बैठ पाता है, तो उस तरीके की हो जाएगी। फिर उसके बाद में आप अगर ये देखें तो यहाँ पे आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन का सिस्टम मतलब बटन दिया गया है, ये गियर लीवर है आपके पास में, और यहाँ पे ड्यूल जोन क्लाइमेट कंट्रोल है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है। ये जो सेक्शन है इसके इधर वाला सारा का सारा क्लाइमेट कंट्रोल से जुड़ा हुआ है, जिसमें चाहे डिफॉगर वगैरह हो वो सब चीज़ें हैं। और ये जो पार्ट है इसके इधर वाला, यहाँ पे आपके पास में कई और चीज़ें जो कि आपकी ऑफ रोडिंग करते वक्त आपको काम में आएगी, जिसमें यहाँ पे नीचे जो है वो रेगुलरली जैसे आपको अगर ट्रैक्शन कंट्रोल बंद चालू करना हो, ये जो है आपको लो रेंज इंगेज करनी हो तो उसके लिए यहाँ दिया गया है। गाड़ी की हाइट कम ज़्यादा अगर आपको करनी हो तो उसके लिए यहाँ पे बटन है, और उसके बाद में ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप ऑन करना हो या फिर हिल डिसेंट कंट्रोल आपको ऑन करना हो तो उसके बटन्स यहाँ पे दिए गए हैं। गियर लीवर स्टैंडर्ड जो हमने देखा है कई जे एल आर की गाड़ियों में, पार्किंग अगर आप इंगेज करना चाहें तो ड्राइव, न्यूट्रल और रिवर्स कुछ ऐसा सा दिखता है। फिलहाल मैं इसको पार्किंग में छोड़ देता हूँ, आप इसको एस मोड में डाल के प्लस माइनस भी कर सकते हैं। गाड़ी में आपको कोई भी मतलब ऐसे पैडल शिफ्टर जो है वो नहीं देखने को मिलते हैं। उसके बाद में यहाँ पे टच स्क्रीन में क्या क्या है इनकी बात कर लेते हैं। एक तो टच स्क्रीन नहीं है, काफ़ी सारी चीज़ें जो है आ, हो सकता है समझने में टाइम लगे अगर आपके पास में ऑलरेडी कोई जे एल आर की गाड़ी है तो उस हिसाब से, बट स्टिल काफ़ी सही मुझे लग रही है। आ, मतलब बेसिक आइडिया क्या है कि टाइल्स आपको दी गई है अलग-अलग, तो अगर आपको टाइल्स मोड में चाहिए तो आप टाइल्स मोड में रख सकते हैं, और ये रेगुलर मोड जो है आप देख पा रहे हैं कुछ ऐसे मोड में आप इसको रख सकते हैं, आप एडजस्ट कर सकते हैं इसको बहुत ही ज़्यादा तरीकों से, तो वो चीज़ है। प्लस कनेक्टेड फीचर्स वाली टच स्क्रीन है, ऑटोमेटिक अपडेट्स इसमें आएंगे, साथ ही में आपकी गाड़ी में कई छोटे मोटे कनेक्टेड फीचर्स जो होते हैं जैसे रिमोट स्टार्ट स्टॉप, गाड़ी के कुछ डेटा जो है मोबाइल ऐप में चेक करना, वो सब चीज़ें आप यहाँ से इस पर्टिकुलर टच स्क्रीन या ओवरऑल गाड़ी के सिस्टम की मदद से कर पाते हैं। फीचर्स क्या क्या है उनकी बात हम कर लेते हैं। सबसे पहले ऐसे इस मोड में थोड़ा इजी होगा समझाना, तो वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप एक देख पा रहे हैं अकाउंट्स, ओके, मैं कुछ इस तरीके से आपको लग देता हूँ, थोड़ा ज़्यादा बढ़ता दिख रहा होगा। Accounts, cameras, towing and trailer, low traction launch, weight sensing, tow bar, valet mode, eco data, four by four system जो है उसके लिए यहाँ पे अवेलेबल है, सीट्स, क्लाइमेट, व्हीकल डायमेंशंस। अब हर एक चीज़ में नहीं जाके कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि कैमरा जो है 360 डिग्री कैमरा मिलता है और बहुत ही बेहतरीन वो काम करता है। अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये साइड व्यू, जैसे आपको आगे का व्यू देखना है, कहीं आप ऑफ रोडिंग करने देखना है मेरी गाड़ी में कहाँ कहाँ क्या क्या है, तो वो आप देख पाते हैं। उसके बाद में अगर आपको पीछे का व्यू देखना है, जैसे कि अभी उधर गाड़ी खड़ी है वो भी आपको पीछे में दिख पा रही है। अगर इस व्यू में जाना है तो वो गाड़ी भी उधर दिख पा रही है, मतलब प्रॉपर रियल टाइम है, ऐसे नहीं कि कुछ ग्राफिक्स बना दिए हो। डेफिनेटली ये पर्टिकुलर आप जिस गाड़ी में बैठे हैं वो पर्टिकुलर गाड़ी जो है एज ए ग्राफिक ही आपको दिखती है। ऑफ रोड वक्त में जो है कुछ और चीज़ें काम की हो सकती है, जैसे कि साइड का अगर आपको देखना हो, फ्रंट का, पीछे का, वो आपके काम के। एक और बहुत ही बढ़िया चीज़ है, ये जो बटन आप दबाएंगे, अब ये जो ग्रे एरिया है, जैसे जैसे आप मूव करेंगे तो ये ग्रे एरिया कवर होता जाएगा। अब इसके ग्रे एरिया के कवर होने से क्या होता है कि बेसिकली आपकी गाड़ी के नीचे क्या क्या चीज़ें हैं वो भी आप देख पाते हो कि कब कौन सा, जैसे लेट से यहाँ पे ये जो पाँव है इसके पास में अगर कोई पत्थर हो और अगर आप आगे मूव करते हो तो आप देख पा रहे हो वो पत्थर अभी किस पोजीशन पे है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। टोइंग के वक्त जो है आपको अगर कोई हेल्प चाहिए तो उसके लिए भी यहाँ पे कैमरा दिया गया है। आप इस बटन को अगर प्रेस करेंगे तो स्टो या फिर डिप्लॉय जो है वो भी आपका हो जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, एक तो बहुत ही सीमलेस चीज़ है, ऐसे नहीं है कि कुछ ज़्यादा टच वगैरह करने पड़ रहे हैं। जे एल आर का ये कहना है कि टू टच में जो है आप ऑलमोस्ट सारे फंक्शन पे पहुंच सकते हो, उस हिसाब से इसको डिज़ाइन किया गया है। फिर हम आते हैं आगे टोइंग एंड ट्रेलर्स वगैरह पे, जिस पे आप बेसिकली ऐड करना आपको ट्रेलर वगैरह, जो कि इंडिया में शायद ही कोई यूज़ करता होगा, तो उस हिसाब से लो ट्रैक्शन लॉन्च, अगर आपको कहीं बर्फ़ बर्फ़ में लो ट्रैक्शन लॉन्च चाहिए तो वो कर सकते हो। वेट सेंसिंग, ये एक बहुत ही बेहतरीन फीचर है। अब यहाँ पे क्या होता है कि वेट सेंसिंग फीचर एक्टिवेट हो जाता है, गाड़ी में कितना पानी कहाँ से जा रहा है, तो वो चीज़ है। अब ये काम कैसे करता है? वेल, ये जो पर्टिकुलर आपके पास में ओ है दोनों साइड के, उनके नीचे अल्ट्रासोनिक सेंसर्स लगे हैं जो कि सेंस करते हैं कि भैया पानी में तो गाड़ी है तो पानी कितना ऊपर है। अब यहाँ पे जब आप ऑफ रोड हाइट में हो तो मैक्सिमम गाड़ी की वेडिंग कैपेसिटी जो है पॉइंट एट मीटर यानी कि लगभग एट हंड्रेड एम एम जो है वो दिखा रहा है। और जब आप लोअर हाइट में हो, vehicle set in normal height, actually इसको हम ऊपर कर देते हैं, सबसे ज़्यादा हाइट जो है वो 900 एम एम है, पॉइंट नाइन मीटर, और सबसे कम जो हाइट रहेगी वो आपकी point seven water wading capacity उसमें रहेगी। तो ये चीज़ें आपको दिखाता रहता है। पानी जब आएगा तो वो ऑब्वियसली यहाँ पे ब्लू कलर का पानी भी जो आपको दिखता जाएगा अल्ट्रासोनिक सेंसर की मदद से कि कितना पानी कहाँ पे है। उसके बाद में आपके पास में फोर बाई फोर इन्फो जो है वो यहाँ दिखा रहा है कि गाड़ी का एंगल क्या है, अलग अलग तरीके के एंगल, चाहे आप आ, मतलब आगे स्लोप में जा रहे हो, चाहे गाड़ी जो है साइड में कुछ एंगल्स अगर अलग हो रहे हो तो वो भी बताती है। किस एटीट्यूड पे गाड़ी है वो भी बताता है। हालांकि ये I don't think ये कैलिब्रेटेड है, अभी थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आगे पीछे भी दिखा सकता है। प्रॉपर्ली गाड़ी जब चलेगी तो प्रॉपर्ली कैलिब्रेट हो जाएगा। किस डायरेक्शन में आप हेड कर रहे हो तो वो भी आपको दिखाता है, और डिफरेंशियल बेसिकली लॉक्ड है या नहीं है उस पोजीशन भी आपको दिखाता है। सस्पेंशन किस स्टेट में है वो भी दिखाता है। तो अगर आप ये देख पा रहे हैं दो वाइट डॉट के बीच में जो येलो है, अब जब मैं इसको लोअर करूँगा या आ, मतलब जब मैं रेज़ करूँगा हाइट तो ये आप देख पा रहे हैं उसमें चेंजेस जो है वहाँ पे आ रहे हैं। तो ये सस्पेंशन वगैरह का जो इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको यहाँ पे आती रहती है। ये काफ़ी काम की होगी जब आप ऑफ रोडिंग वगैरह करते हैं तब। उसके बाद में आगे हम आते हैं वापस वेट सेंसिंग टो बार अगर आपको डिप्लॉय करना वगैरह करना तो यहाँ से वैले मोड में डालना हो। एको डेटा जिसमें काफ़ी सारे डेटा है कि आप कैसे चला रहे हैं, कितनी फ्यूल एफिशिएंसी कैसे वगैरह आ रही है, वो चीज़ आप देख पाते हैं। उसके बाद सीट से जुड़े हुए फंक्शन है जिसमें आपको सीट का कंफर्ट कैसा चाहिए, हीटिंग कितनी चाहिए, वो सब चीज़ें आप एडजस्ट करते हो। क्लाइमेट अगेन, व्हीकल डायमेंशन अगर आपको जानने हो किस मोड में कितने डायमेंशन हैं तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो, मेरे बोलने की ज़रूरत नहीं है। अभी ऑन रोड वाले मोड में जो है गाड़ी की साइज़ ये है, अब साइज़ नहीं बदलेगी, बाकी ऑफ रोड में हाइट वगैरह जो है अप्रोच एंगल डिपार्चर एंगल बदलते जाएंगे। जैसे कि अब जब मैंने ऑफ रोड मोड में गाड़ी को देखा है तो 38 डिग्री का अप्रोच एंगल है, ब्रेक ओवर एंगल 28 का है, 20.65 का ये एंगल है। अगर मैं इसको लोअर कर रहा हूँ हाइट को तो वो एंगल चेंज हो रहे हैं, जैसे आप देख पा रहे हो। अगर मैं इसको अप कर रहा हूँ तो let's see raising vehicle height, okay अब गाड़ी की हाइट रेज हो गई है। तो अब ये डेटा जो है वो चेंज हो जाएगा कि कितनी मुझे, ओके तो ये डेटा यहाँ पे चेंज हो गया। ये मैक्सिमम आपको जो है आप हाइट पे रख सकते हैं और मैक्सिमम अप्रोच जो है आप या डिपार्चर एंगल जो है वो आप प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद में आप जो है बिना अगर एडजस्ट किए देखना चाहते हैं तो वो भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे देख पाते हैं। फिर आपके पास में और क्या ऑप्शन है भैया, आपके पास में अगेन ऑप्शन है voice navigation, phone, media navigation वगैरह में जो है इनबिल्ट नेविगेशन इसका बहुत ही बेहतरीन काम कर रहा है। गूगल अर्थ का व्यू जो है वो भी आपको दिखा रहा है और आप एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले से भी कनेक्ट कर सकते हैं और आप जो है डायरेक्टली आईपैड वगैरह कुछ कनेक्ट करना चाहें, आईपॉड वगैरह, तो वो भी कनेक्ट कर सकते हैं। ऑब्वियसली वॉइस कमांड जो है वो भी गाड़ी आपकी समझती है। फिर ये जो पर्टिकुलर टाइल ऑप्शन है इसको भी आप जैसे कि यहाँ से एडजस्ट कर पाते हैं कि आपको कैसा होम स्क्रीन चाहिए, टाइल व्यू चाहिए या ऐप आइकन व्यू चाहिए। तो जैसे मुझे अभी ऐप आइकन व्यू चाहिए तो मैं पीछे आता हूँ तो ये ऐप आइकन व्यू में ही हमेशा रहेगा। उसके बाद अगर आप और कुछ एडिट करना चाहें, जैसे कि अगर आप क्विक सेटिंग्स करना चाहें, ब्राइटनेस वगैरह की स्क्रीन ऑफ करना है, डार्क थीम लगानी है, होम लेआउट चेंज करना है, तो वो यहाँ से कर सकते हैं। ऑडियो से जुड़ी हुई क्विक सेटिंग्स जो है वो आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। सब वूफर, बेस, ट्रबल, ये सब सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। ऑल में जाएंगे तो काफ़ी सारी और चीज़ें, जैसे कि फेवरेट बटन से क्या होना चाहिए, जो स्टीयरिंग पे दिया हुआ है वो फेवरेट बटन से, और कौन से जैसे लॉन्च लो ट्रैक्शन लॉन्च जो है उसमें पॉपअप जो है वो आपको दिखना चाहिए नहीं दिखना चाहिए, जब भी ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह से जुड़ी हुई गाड़ी को कुछ सेंस होता है तो वो ये सब चीज़ें यहाँ पे बहुत सारे फंक्शन हैं। क्वालकॉम का इसमें चिपसेट है और ब्लैकबेरी की थीम या ब्लैकबेरी के द्वारा जो है ये डेवलप की गई है। फिर यहाँ पे आप नीचे के देख पा रहे हैं यूएसबी टाइप सी है, एक रेगुलर यूएसबी है और एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है। इसके बाद में यहाँ पे भी स्पेस है, नीचे बहुत सारा है, जो कि एक्चुअली इस साइड से ज़्यादा बेहतर आप जो है एक्सेस कर पाएंगे। ये आपके पास में एक अगेन स्पेस है जिसके नीचे दो कप होल्डर्स या बॉटल होल्डर है आपके पास में, और अगर आप चाहें तो चार्ज वायरलेस चार्जिंग के लिए ऑप्ट कर सकते हैं, तो वायरलेस चार्जिंग ट्रे जो है ये बन जाएगी। यहाँ पे आपके पास में फ्रिज दिया गया है जो कि एक्चुअली अभी चालू है और ठंडा हो गया है काफ़ी, इसको बंद कर देता हूँ।
दो सेटिंग्स पे है ये लो और ये हाई, तो उस तरीके से आप एडजस्ट कर पाते हैं। अब ये पीछे की तरफ हो जाती है पूरी, तो रियर पैसेंजर को अगर यूटिलाइज़ करना है उसको तो अगेन ये भी रबराइज है तो वो इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं, और एल्स जो है ये आपकी आर्मरेस्ट तो बन ही रही है। उसके बाद में स्लाइडिंग नहीं है बट ये बहुत बड़ी है तो स्लाइडिंग होने की ज़रूरत भी इसको नहीं है। उसके बाद में कुछ और चीज़ यहाँ से जुड़ी हुई नहीं है। बेसिकली मैंने बता ही दिया है कि आप इसको चाहें जिस मोड में रख सकते हैं, आप चाहो ये नहीं हो तो आप उस वे में भी इसको ले सकते हो। फिर यहाँ पे आपके पास में काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, आ, ये पकड़ने के लिए भी है, ग्रैब रेल्स पूरी बनी हुई है। इनफैक्ट ये यहाँ तक बनी हुई, पीछे की तरफ से जो है आप देख सकते हैं मेरा हाथ इधर से निकल के आ गया है। जी हाँ, इसके पीछे जो है स्पेस है। और ये अगेन एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट नहीं, एक्चुअली ये यूएसबी है। आ, आप यहाँ पे यूएसबी जो है कनेक्ट कर सकते हैं, कुछ और पैसेंजर को अगर करनी हो वो यूएसबी कनेक्ट कर सकता है। फिर इधर नीचे आपका ग्लव बॉक्स, जिसकी साइज़ एक्चुअली मतलब उतना ज़्यादा बड़ी चीज़ आप नहीं रख पाएंगे, बट इसकी विड्थ काफ़ी है जो काफ़ी हेल्प आपको कर देगी। उसके बाद में उस तरफ भी मेमोरी सीट के बटन्स हैं और लॉक करने के लिए स्विच दिया गया है, सिर्फ लॉक करने के लिए। अनलॉक अगर करना हो तो अपने आप अनलॉक हो जाएगा जैसे ही दरवाज़ा खोला जाएगा तब। ओके, ऊपर की तरफ यहाँ पे आपके पास में सन वाइज़र है, जिसमें आपके पास में obviously vanity mirror with lamp है। ये पर्टिकुलर सन वाइज़र जो है वो एक्सटेंड भी होता है, तो आप समझ सकते हैं कि मुझे पर्टिकुलर गाड़ी कितनी पसंद आएगी। जिन भी लोगों को नहीं पता है मेरी पुरानी वीडियोस अगर वो देखेंगे तो समझ जाएंगे यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। उसके बाद में एक और बहुत ही बेहतरीन चीज़, ये आप देख पा रहे हैं बीच में भी सन वाइज़र आपको दिया गया है, तो ना सिर्फ साइड में बल्कि बीच में भी सन वाइज़र दिया गया है। क्यों दिया गया है? वेल एक चीज़ तो ये कि ये तीनों सन वाइज़र अगर डिप्लॉयड हो तो काफ़ी बढ़िया एरिया कवर कर लेते हैं। फिर जब बीच वाली सीट वाला फंक्शन, मतलब जैसे बीच में जब सीट हो तो उस वाले पर्टिकुलर पैसेंजर को भी थोड़ा सा सनवाइज़र चाहिए होगा, तो उसके लिए सनवाइज़र। अब ये छोटा इसलिए है क्योंकि ये वो सीट ऑलरेडी थोड़ी सी ऊपर आती है। Let's assume कि यहाँ कोई बंदा बैठा है, तो आप ये देख पा रहे हैं हाथ जो है उसकी जगह अगर उसका सर हो तो पीछे का विजन ब्लॉक हो जाएगा, तो ऑब्वियसली आप क्लियर साइट वाला कैमरा जो है वो ऑन कर सकते हैं, तो यहाँ से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका कैमरा जो है आपको रियर का व्यू देता रहेगा। कैमरा का एंगल अगेन आप एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे कि ये देखिए, ये कैमरा का एंगल जो है वो भी यहाँ पे एडजस्ट हो पा रहा है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया चीज़ जो है JLR की गाड़ियों में आजकल आने लगी है। फिर ऊपर की तरफ आपके पास में ऑब्वियसली कंट्रोल्स है, सन शेड और सनरूफ से जुड़े हुए, पैनोरामिक सनरूफ है और बहुत ही दूर तक खुलती है, जो कि अगेन एक बहुत ही बड़ी चीज़ है। ये देखिए, मतलब जो बीच का पोर्शन है वो भी काफ़ी पीछे दिया गया है इसमें, जो कि एक अच्छी चीज़ है। अगर आप खुलती इतनी है, इससे ज़्यादा बाहर नहीं निकल सकते हैं, बट जब ये यहाँ लगी हो तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है। थोड़ी सी और ही ज़्यादा खुलती तो शायद काफ़ी लोगों के लिए बढ़िया हो सकता था। हालांकि अभी मुझे नहीं पता कि इंडिया में आएगी नहीं आएगी, बट इंटरनेशनली एक सॉफ्ट रूफ का रूफ का ऑप्शन जो है वो भी आता है, जो कि अगेन एक बढ़िया चीज़ होती है। फिर एक टच बेस जो कि जे की काफ़ी गाड़ियों में हमने देखे हैं, वो एलईडी लाइट्स हैं, जिनका इल्यूमिनेशन बहुत ही बढ़िया है। एसओएस का सिस्टम भी आपको मिलता है। अगर आपको मतलब कहीं अगर आपको व्हीकल से जुड़ा हुआ असिस्टेंस कुछ चाहिए तो उसके लिए आप ये काम में ले सकते हैं। ये आपके पास में सन ग्लास होल्डर है, जो थोड़ा सा वीक क्वालिटी का है। That's it. यहाँ पे आपको ब्लूटूथ से जुड़े हुए माइक जो है वो मिल पाते हैं सारी जगहों पे, मतलब बेसिकली फ्रंट दोनों पैसेंजर पे, रियर पे भी जो है आपको ये ब्लूटूथ माइक्स मिलेंगे। और ये ग्रैब रेल्स चारों चारों लोगों के लिए मिल रही है ग्रैब रेल्स यहाँ पे। अब यहाँ पे कोई भी ग्रैब रेल नहीं मिलती है किसी भी पैसेंजर को या किसी भी ड्राइवर वगैरह को, रियर में मिलती है, फ्रंट में नहीं मिलती है। तो रियर में ही चल लेते हैं, हम बात रियर की कर रहे हैं तो। एसी वेंट्स यहाँ ऊपर मिलते हैं, बट इनका थ्रो जो है वो बहुत ही सॉफ्ट है। सीट जो है वो मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ। क्लाइंब करना एक बहुत ही भारी चीज़ है, आप चाहो तो एक रनिंग बोर्ड लगवा सकते हैं गाड़ी में। ओके, पीछे की तरफ स्पेस बहुत ज़्यादा है, कोई इश्यू स्पेस से जुड़ा हुआ नहीं है। और इनफैक्ट यहाँ पे भी स्पेस हेडरूम भी बहुत है, कोई जुड़ा हुआ नहीं है। छः फीट के आदमी तक के किसी को भी कोई इशू नहीं आएगा। आ, क्या अम्यूनिटीज़ है? वेल, आपको यहाँ पे एक आ, मतलब ये हुक मिलता है जिसमें आप कुछ भी चाहें तो लगा सकते हैं, चाहे वो कोट हुक हो या कुछ आईपैड वगैरह हैंग करना हो या स्क्रीन हैंग करनी हो। अच्छी बात यह है कि फाइव वोल्ट का ये सॉकेट जो है ये यूएसबी वाला है, रेगुलर यूएसबी वाला है, टाइप सी वाला नहीं है। क्या काफ़ी सारे डिवाइसेस अभी भी जो है टाइप सी सपोर्ट नहीं करते हैं। अगेन यहाँ मैगजीन होल्डर है जो हम रेगुलरली देखते हैं। आपके पास में अगर आपको पकड़ के चढ़ना हो तो यहाँ पे ग्रैब रेल है जिसमें एक्चुअली थोड़ी सी कुछ डिज़ाइन दी गई है। I am sure ये भी फंक्शनल होगी किसी न किसी चीज़ की वजह से दी गई, बट क्या है वो मुझे अभी नहीं पता है। यहाँ पे रियर एसी वेंट्स और नीचे की तरफ ड्यूल जोन क्लाइमेट कंट्रोल पीछे भी, यानी कि total four zone climate control हो गया। यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, ये यूएसबी चार्जिंग, ये यूएसबी चार्जिंग, बहुत ही ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पे। आप शायद भूल ही गए होंगे मैंने कितने सारे चार्जिंग सॉकेट आपको ऑलरेडी गाड़ी में गिना दिए हैं। और ऑब्वियसली यहाँ पे डिस्प्ले भी तीनों की तीनों ये जो कंट्रोल्स है इसके बीच में है। अगर आप ऑटो दबाते हैं तो आपको ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली अपना डिज़ायर्ड टेम्परेचर आप सेट कीजिए और ऑटो दबा दीजिए। फिर आपके पास में रीडिंग लैम्प्स है जो कि आप अगेन टच बेस्ड है। ओके, टच बेस्ड नहीं है, आपको इसको पुश करना पड़ेगा। और ये एक अगेन स्पेस दिया गया है जो कि आपकी सेंस को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेगा, ओवरऑल जो विजुअल आपको फील जो है उसको थोड़ा सा और बेहतरीन बनाएगा, सेंस को इंक्रीज़ करेगा। से मेरा मतलब ये है कि जब आप ऑफ रोडिंग ऑफ रोडिंग कर रहे हैं तो ज़्यादा बेहतर जो है आप इससे फील ले पाएंगे सराउंडिंग्स की। ये चीज़ है, ग्रैब रेल्स है, कोट हुक है, आपको मिलेगा इधर। अब सीट जो है वो आप कई तरीक़ों से एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, तो चाइल्ड लॉक लगा हुआ है और मैं अटक गया हूँ।
तो मुझे ये तो सीट्स के बारे में ये बात थी कि किसी भी मायनों में ये बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स नहीं की जाएगी इस पर्टिकुलर वर्जन में, अगर आप सेवन सीटर वगैरह में ले पा रहे हैं। बट ये यूटिलिटेरियन बहुत है और ये थोड़ी बहुत कंफर्ट भी आपको देती है, ऐसा कुछ डिस्कम्फर्ट वाली चीज़ नहीं है। ऑफ रोडिंग के हिसाब से तो काफ़ी बेहतर कंफर्ट है, बट अगर आप रेगुलर यूजर्स में अगर आप देख पा रहे हो और चार पाँच लोग बैठ रहे हो तो ये पर्टिकुलर वर्जन शायद आपके लिए नहीं है। सीट्स कुशन कुशनी जो है वो है फैब्रिक और लेदर दोनों का एक मिक्सचर जो है वो है, और तीन लोग बैठ सकते हैं। अगर तीन लोग नहीं बैठे हैं तो आपके पास में बीच वाला ये आर्मरेस्ट जो है वो यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कप होल्डर्स आपको मिलते हैं और ऑब्वियसली तीनों लोगों के लिए एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलेंगे। अब यहाँ पे जो है आपके पास में ये सीट ना सिर्फ रिक्लाइन, मतलब आप रिक्लाइन भी कर सकते हैं, आप इसको आगे पीछे भी ले सकते हैं और आप ऑब्वियसली फोल्ड भी इसको कर सकते हैं। वो तीनों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो कर्टन हटाने के बाद कुछ ऐसी दिख रही है सीट। अब ये सीट में आपको अगेन दो लोगों के लिए है जिनके लिए हेडरेस्ट वगैरह भी आपको मिल जाएगा, बट सिर्फ बच्चों के लिए वो बेहतर है और ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन ना करें। इनफैक्ट मैं पीछे जाने की हिम्मत भी नहीं जुटा रहा हूँ, <laughs> मतलब क्योंकि वो काफ़ी छोटी है और अकेले मैं कुछ शूट नहीं कर पाऊँगा। ये आपके पास में कप होल्डर्स मिलते हैं जिसमें आपको ऑब्वियसली थोड़ा सा रबराइज पीस दिया गया है जो कि थोड़ा होल्ड करता है। पीछे भी आपके पास में अगेन सेपरेट ब्लोअर है तो उनको भी आप जो है यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट मतलब ब्लोअर जो है उसका फील है, ये सारे नॉब्स जो दिए गए हैं उनकी बहुत ही बढ़िया फील जो है वो आती है। 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट जो है वो भी अगेन आपको यहाँ पे ये चीज़ें हैं। पीछे की ओर लास्ट सीट जो है उसमें ऐसा सा कुछ फंक्शन है। बेसिकली सबसे आगे वाली पोजीशन ये हो जाएगी आपकी और सबसे पीछे वाली पोजीशन ये हो जाएगी। अगर आप चाहें इंडिविजुअली तो इसको भी ऐसे रिक्लाइन कर सकते हैं, जैसे ये थोड़ी सी रिक्लाइन है और वो थोड़ी सी स्ट्रेट आपको मिल रही है, अपराइट आपको मिल रही है। बूट को फुल ग्लोरी में मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है पीछे बूट, आ, मतलब फैब्रिक कर्टन जो है वो हटाने के बाद में, और आप चाहो तो मतलब मोस्ट मतलब मोस्टली लोग जो है मेरे ख्याल से वो, वो फाइव सीटर के लिए ऑप्ट करेंगे और वो ज़्यादा लॉजिकल है। पीछे काफ़ी सारा स्पेस जो है वो भी आपको मिल जाता है इन सीट्स की बजाय, मतलब बेसिकली यहाँ से जब आप अप करते हो तो बहुत सारा स्पेस आपको मिल जाता है। फिर भी गाड़ी में दूसरी तरफ भी आपको जो है ये एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग स्लॉट आप देख पा रहे हैं ये मिलता है। <laughs> तो बहुत सारे ट्वेल्व भी चार्जिंग सॉकेट मैंने दिखा दिए हैं आपको, और बाकी ये बटन्स जो है हम देख ही चुके हैं। तो कुछ ऐसा सा बूट दिखता है, काफ़ी बढ़िया स्पेस जो है वो हो जाता है। और एक एसेसरी पैक के तहत आप जो है इसमें सेपरेशन भी डलवा सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे एक ग्रिल डलवा सकते हैं जो कि आपके बड़े-बड़े अगर कोई ऑफ रोडिंग टाइप के सामान हो, टेंट वगैरह हो, तो वो आगे नहीं आएंगे जब भी आप गाड़ी जो है ऑन the move होगी। तो वो एक अच्छी चीज़ के बारे में। एसेसरी पैक वगैरह जो है वो आप इंस्टाग्राम पर जाके देखिए, मैं इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर दूंगा, वो भी काफ़ी बढ़िया चीज़ें हैं। तो ये सब कुछ था Land Rover Defender के बारे में मेरे जो भी impressions. बाकी जब गाड़ी चलाने को मिलेगी तब हम ज़्यादा बात इसके बारे में कर पाएंगे, ख़ास तौर से ऑफ रोडिंग के बारे में, जिसके लिए डिफेंडर जो है वो सबसे ज़्यादा फेमस होगी या है ऑलरेडी, जो नाम पर्टिकुलर जो फेमस है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए, पसंद आए दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। अगली वीडियो के लिए दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।